अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं ज़ीशान अली, आप लोगों का Chemistry टीचर। बेटा कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है अच्छी हेल्थ में होंगे और अपनी स्टडीज़ पर भी प्रॉपर कंसंट्रेशन दे रहे होंगे। My dear students, आज के इस लेक्चर में हम सीखेंगे कि एलिमेंट की कैसे लिखते हैं Electronic Configuration. तो चलते हैं, आज का टॉपिक डिस्कस करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, जब हम बोलते हैं Electronic Configuration तो इसका मीन है arrangements of electrons in shells, in subshells and in atomic orbitals. My dear students, हम जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है around the nucleus in a particular orbit, लेकिन ऑर्बिट यानी शेल फर्दर डिवाइड होता है सब शेल्स में। In the same way सब शेल भी फर्दर डिवाइड होता है एटॉमिक ऑर्बिटल्स में। तो आज के इस लेक्चर में हम स्टडी करेंगे कि इलेक्ट्रॉन की डिस्ट्रीब्यूशन, इलेक्ट्रॉन की तकसीम कैसे होती है around the nucleus, in shells, in subshells and in atomic orbitals. My dear students, shells 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. My dear students, पहले शेल को हम जिस लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं वो कैपिटल के है। दूसरे शेल को हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल एल से। तीसरे शेल को हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल एम से। चौथे शेल को हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल एन से। इन द सेम वे हम पांचवें शेल को रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल ओ से, छठे को कैपिटल पी से और सातवें को कैपिटल क्यू से। My dear students, जैसे जैसे शेल का नंबर बढ़ता है वैसे वैसे शेल की एनर्जी भी बढ़ती है, क्योंकि शेल मेन एनर्जी लेवल है एक्चुअली इलेक्ट्रॉन का।
अराउंड द न्यूक्लियस. और हम शेल को ऑर्बिट भी कहते हैं, हम शेल को मेन एनर्जी लेवल भी बोलते हैं। और एक और इंपॉर्टेंट टर्म भी आप लोगों ने याद रखनी है, principal quantum number. Actually 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ये प्रिंसिपल क्वांटम नंबर्स हैं Shells के, यानी वो शेल जिसका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर 1 है उसको हम कहेंगे के शेल। वो शेल जिसका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर 2 है उसे कहेंगे एल शेल है। और वो शेल जिसका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर 3 है इसको कहेंगे एम शेल। और वो शेल जिसका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर 4 है उसको कहेंगे N shell. My dear students, वो इलेक्ट्रॉन जो पहले शेल में मौजूद है उसकी एनर्जी सबसे कम होगी, और जैसे जैसे शेल नंबर बढ़ेगा इलेक्ट्रॉन का वैसे वैसे उसकी एनर्जी भी इंक्रीज होगी। तो हम यूँ कहेंगे कि वो इलेक्ट्रॉन जो चौथे शेल में प्रेजेंट है यानी एन शेल में प्रेजेंट है उसकी एनर्जी सबसे ज्यादा है among these four shells. My dear students, वो फार्मूला जिससे हम कैलकुलेट कर सकते हैं maximum number of electrons in a shell, वो फार्मूला आपने तैयार करना है टू एन स्क्वायर, और small n stands for shell number, that may be 1 2 3 4 5 6 7। अगर एन की वैल्यू 1 है यानी पहला शेल है तो इसमें मैक्सिमम 2 इलेक्ट्रॉन होंगे according to this formula two n square. अगर स्मॉल एन की वैल्यू 2 है यानी एल शेल है तो एल शेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 8 होंगे according to this formula. In the same way अगर एन की वैल्यू 3 है यानी एम शेल है तो इसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 18 होंगे according to this general formula two n square. In the same way अगर बेटा एन की वैल्यू 4 है यानी एन शेल है तो इसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 32 होंगे according to this general formula. My dear students, आप लोगों ने two n square formula prepare करना है for calculating the maximum number of electrons in a particular shell. लेकिन हम जानते हैं शेल फर्दर डिवाइड होता है सब Shells में, और सब Shells कौन कौन से हैं?
S, P, D and F. Small s, small p, small d, small f. और बेसिकली स्पेक्ट्रल टर्म्स की बेस पे हम रिप्रेजेंटेशन करते हैं सब शेल्स की। S stands for sharp, P stands for principal, D stands for diffused and F stands for fundamental. ये कुछ स्पेक्ट्रल टर्म्स हैं जिनको हम फ्रीक्वेंटली यूज करते हैं during the study of spectrum. उन्हीं की बेस पे हम सब शेल्स को रिप्रेजेंट करते हैं। My dear students, S subshell में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन स्टे कर सकते हैं, पी सब शेल में मैक्सिमम छह इलेक्ट्रॉन स्टे कर सकते हैं, डी सब शेल में मैक्सिमम दस इलेक्ट्रॉन स्टे कर सकते हैं और एफ सब शेल में मैक्सिमम फोर्टीन इलेक्ट्रॉन स्टे कर सकते हैं। तो आप लोगों ने याद करने हैं maximum number of electrons in a shell and also in a subshell. My dear students, K shell, इसमें सिर्फ एक ही सबशेल होता है एस। एल शेल यानी दूसरा शेल, इसमें दो सबशेल होते हैं एस एंड पी। तीसरा शेल है एम शेल, इसमें तीन सबशेल होते हैं एस, पी एंड डी। चौथा शेल एन शेल, इसमें मैक्सिमम चार सबशेल्स होते हैं S, P, D and F. My dear students, पांचवें, छठे और सातवें शेल्स में भी यही चार सब शेल रहेंगे, लेकिन इनका कॉफिशिएंट चेंज हो जाएगा, यानी शेल नंबर। अगर मुझसे कोई पूछे कि सर बताएं आप पांचवें शेल में कौन कौन से सब शेल्स हैं, तो मैं ये आंसर दूंगा कि पांचवें शेल में चार सब शेल्स हैं, five S, five P, five D, five F. छठे शेल में भी यही चार सब शेल्स रहेंगे, लेकिन कॉफिशिएंट चेंज होगा, यानी शेल नंबर। छठे शेल के sub shells six S, six P, six D, six F. In the same way अगर मैं लिखूं सातवें शेल के सब शेल्स तो वो क्या होंगे? Seven S, seven P, seven D, seven F. It's mean कि किसी भी शेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ सब शेल्स होते हैं four, S, P, D and F.
और आप लोगों ने यह भी याद रखना है कि एस सब शेल में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन, डी सब शेल में मैक्सिमम, पी सब शेल में मैक्सिमम छह इलेक्ट्रॉन, डी सब शेल में मैक्सिमम दस इलेक्ट्रॉन और एफ सब शेल में मैक्सिमम चौदह इलेक्ट्रॉन। स्टूडेंट्स, अब हम कुछ एलिमेंट्स और एक आयन की Electronic Configuration लिखेंगे Shells में और सब Shells में। हम जानते हैं कि नेचर का सिंपलेस्ट एटम हाइड्रोजन है, जिसका एटॉमिक नंबर वन होता है। एक इलेक्ट्रॉन है तो डेफिनेटली के शेल में आएगा, यानी के वन Electronic Configuration है हाइड्रोजन एटम की इन इट्स ग्राउंड स्टेट, यानी लोअर एनर्जी स्टेट। और सब शेल में होगी वन एस वन। एक इलेक्ट्रॉन है तो वो डेफिनेटली पहले शेल में आएगा और पहले शेल में सिर्फ एक सब शेल होता है एस। तो मैं यूं कहूंगा Shells में हाइड्रोजन एटम की Electronic Configuration के वन और सब Shells में one S one. Oxygen eight, oxygen atom का आठ एटॉमिक नंबर होता है। आठ इलेक्ट्रॉन की डिस्ट्रीब्यूशन पहले देखते हैं Shells में। के में दो और एल में सिक्स, यानी पहले शेल में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे शेल में छह इलेक्ट्रॉन। और अगर हम Shells को डिवाइड करें सब Shells में, one S two, two S two, two P four. It's mean just for oxygen atom electronic configuration with respect to shells, K में दो, एल में छह, और with respect to electronic configuration in subshells one S two, two S two, two P four. अब बात करते हैं सोडियम की, जिसका एटॉमिक नंबर इलेवन है, यानी ग्यारह इलेक्ट्रॉन होते हैं सोडियम एटम में। Electronic Configuration पहले बात करते हैं Shells में। बेटा के में दो, एल में आठ और एम में एक। अब बात करें सब Shells की, one S two, two S two, two P six, three S one.
इन the same way हमारे पास एक स्पीशी है क्लोराइड आयन। ये क्लोरीन एटम का नेगेटिव आयन है जिसमें टोटल 18 इलेक्ट्रॉन होते हैं और 18 इलेक्ट्रॉन की कॉन्फ़िगरेशन Shells में 2, 8 और 8, यानी के में 2, एल में 8 और एम में भी 8। अब बात करूं सब Shells के अंदर one S two, two S two, two P six, three S two, three P six. My dear students, आप लोगों ने पहले सिंपल 18 एलिमेंट्स की जो पीरियोडिक टेबल में प्रेजेंट हैं उनकी Electronic Configuration लिखनी है, Shells में भी और सब Shells में भी, जैसा कि मैंने लिखी है हाइड्रोजन एटम की, ऑक्सीजन एटम की, सोडियम एटम की और क्लोराइड आयन की। इस वजह से आपकी ज्यादा बेहतर प्रैक्टिस हो जाएगी for writing the electronic configuration of atoms and ions in shells and subshells. My dear students, आज के इस लेक्चर में हमने अंडरस्टैंड करने की कोशिश की कि Shells क्या होते हैं, सब Shells क्या होते हैं और इलेक्ट्रॉन की डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होती है Shells में और सब Shells में। मुझे उम्मीद है कि आप लोग पहले 18 एलिमेंट्स जो पीरियोडिक टेबल में प्रेजेंट हैं उनकी Electronic Configuration लिखोगे अपनी नोटबुक पे, ताकि आपकी प्रैक्टिस बेहतर से बेहतर होते जाए with respect to writing the electronic configuration of elements. तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे टॉपिक आइसोटोप्स। आप लोग मेरे साथ रहिएगा नेक्स्ट लेक्चर में भी। इंशाल्लाह आप लोगों से दोबारा मुलाकात होगी। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।